अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ custard ट्राइफल जेली pudding बनाने की रेसिपी। ये बहुत ही आसान और टेस्टी रेसिपी है। इसे आप इस टाइम पे ना इफ्तार में बनाइए, आने वाली ईद पर बनाइए, या फिर जब भी आपके यहाँ पर कोई मेहमान आए, दावत हो ना, उस टाइम पे ये डिज़र्ट बनाकर ज़रूर रखिए, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और बच्चों का तो ये फेवरेट बन जाएगा, कटोरियाँ भर भर के खाएंगे। तो एक बार तो ये रेसिपी ना ज़रूर ट्राई करें, रमज़ानों में ना तो बिल्कुल धमाल मच जाएगा आपके घर में एकदम, जब ठंडा ठंडा फ्रूट custard मिलेगा। तो यहाँ पर देखें एक लीटर दूध ले लेना है, तो मैंने ना बिल्कुल नाप के लिया था क्योंकि उसी हिसाब से ना फिर हम इसमें custard पाउडर ऐड करेंगे, वरना तो क्या होता है कि कभी गाढ़ा हो जाता है कभी पतला हो जाता है, तो ऐसा नहीं करना आपको। तो जैसे ही दूध हल्का गर्म हो जाए उसके बाद इसमें चीनी ऐड कर देनी है अपने टेस्ट के हिसाब से, और चीनी को डिज़ोल्व होते ही ना इसमें से थोड़ा सा दूध हम निकाल लेंगे और इस दूध को पहले ठंडा कर लेंगे, जो मैं कप में निकाल रही हूँ क्योंकि इसमें हमें custard पाउडर ऐड करना है। तो ये पॉइंट ना बहुत ज़रूरी है कि कच्चे दूध में कभी भी custard पाउडर मत मिलाइएगा, टेस्ट ना बिल्कुल अलग हो जाता है। तो दूध ठंडा करके मैंने इसमें चार चम्मच custard पाउडर ऐड करके इसके अंदर धीरे धीरे डालते जाना है और नीचे दूसरे हाथ से ना हिलाते जाना है, जिससे कि इसमें लम्स ना पड़े। और इसको फिर हाई फ्लेम पर पकाते रहिएगा कम से कम सात से आठ मिनट, जिससे custard का ना कच्चापन निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए custard बिल्कुल तैयार हो गया है। अब यहाँ पर इसको ठंडा करना है। अब इधर मैंने यहाँ पर दो तरह की जेली को भी बना लिया था, जिसमें मैंने यहाँ पर स्ट्रॉबेरी फ्लेवर ली थी और साथ में ना मैंगो फ्लेवर की। अगर आपको नहीं आती होगी बनानी तो नेक्स्ट वीडियो में मैं बता दूँगी, मुझे कमेंट कर देना कि किस तरीके से बनेगी जेली। तो यहाँ पर देखिए क्यूब्स में मैंने इसको कट कर लिया है। तो अब यहाँ पर हम असेंबल करेंगे अपने custard को। तो सबसे पहले जब custard ठंडा हो जाए ना तो इसमें मैंने डाल दी थी दूध की मलाई, उसको फेंट कर ऐड किया था। अगर दूध की मलाई ना हो तो फ्रेश क्रीम डाल देना। और इसी के साथ ना वाइट वाले जो मोटे जवे आते हैं सिवैयाँ, उनको बॉईल करके वो ऐड कर दिया है। थोड़े से कुछ इसमें मैंने फ्रूट ऐड करे थे, जिसमें मैंने एक सेब लिया था, चार केले लिए थे, थोड़े से अनार के दाने लिए हैं और थोड़े से यहाँ पर ड्राई फ्रूट ऐड किए हैं, जिसमें बादाम है, काजू है, किशमिश है और ब्लैकबेरी लिए मैंने, सॉरी ब्लैक रेजिन। और फिर यहाँ पर ना ये जेली ऐड कर देनी है एक एक बाउल भर के। अब इसको पहले मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरा बाउल छोटा पड़ गया था, मैंने दूसरे में ट्रांसफ़र किया था। अब इसको हमें असेंबल करना है। तो एक ट्रे में पहले फ्रूट custard डाल दीजिए, ऊपर से इस पर हम ब्रिटानिया का फ्रूट केक आता है वो डालेंगे, फिर जेली लगाएंगे, ऊपर से दोबारा से फ्रूट custard, फिर ऊपर से जेली से और थोड़े से ड्राई फ्रूट से इसको डेकोरेट करेंगे और फ्रीज में इसको ठंडा करेंगे कम से कम एक घंटे के लिए।
तो इतनी
देर में हमारे इफ्तार का टाइम हो गया था, तो मैंने जल्दी जल्दी ना प्याज और आलू के पकौड़े बनाए थे एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी से, और थोड़ी सी फ्रूट सैलेड भी काटी थी क्योंकि शूट करने में फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा करें, सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर करना ना भूलें और रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें।